आप सभी मित्रों को एक बार मेरा फिर से बहुत बहुत नमस्कार। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और इस वैक्सीन की मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे होंगे। तो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना जा रहा हूँ वो टॉपिक यूँ तो कहने को बहुत पुराना है, पर उसे भुला दिया गया। किन कारणों की वजह से भुलाया गया वो मुझसे बेहतर आप समझ पाएंगे जब मैं आपके सामने इस बात को प्रस्तुत करूंगा। पर ये बात जानने की बहुत होगी, ज़रूरी होगी कि इसे भुलाया क्यों गया। जो आप अपने स्क्रीन पे अभी इस वक्त देख रहे होंगे, hydroxychloroquine and azithromycin, why we forgot, हम क्यों भूल गए इसे? ऐसा क्या था इसमें? क्या ये दवाई खराब थी? क्या ये मेडिसिन ठीक नहीं थी? किन लोगों ने इसके खिलाफ बोला? क्या था इस दवाई में? ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और इसे जानने के लिए मैं आशा करता हूं कि आप मेरे से अंत तक जुड़े रहेंगे, क्योंकि ये वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाला है। तो मैं एक बात यहाँ पे साफ कर देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में बताया गया हर एक चीज़ जो भी मैं आपको यहाँ से मैं प्रस्तुत करूँगा आप लोगों के सामने, वो हर एक चीज़ साइंटिफिकली प्रूवन होगी। हर एक मेरी हुई बात बोली हुई का प्रूफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारे रिसर्च आर्टिकल्स का लिंक दूंगा, ताकि आप उसको क्रॉस चेक कर सकें अगर आपका मन करे तो। पर मैं यहाँ कोई भी बात ऐसी नहीं बोलूँगा जो अनसाइंटिफिक है, ठीक है। तो आज का लेक्चर मैं शुरू करता हूँ और हम बात करते हैं hydroxychloroquine and azithromycin, why we forgot. तो जो आपके अपनी स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे, it's chloroquine and hydroxychloroquine, it's a introduction. तो मैं एक बार इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करता हूं कि इस दवाई के अंदर बेसिकली है क्या। तो आप जो स्ट्रक्चर देख रहे होंगे इस वक्त, इसमें फोर अमाइनो क्विनोल डेरिवेटिव्स है। ये क्या है? एक फोर अमाइनो क्विनोल डेरिवेटिव है, जो कि हम लोग बेसिकली एक एंटी मलेरियल, और मलेरिया एक प्रोटोजोआ होता है। प्रोटोजोआ एक तरीके का एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जैसे एक तरीके का वायरस होता है, बैक्टीरिया होते हैं, फंगस होते हैं, तो एक प्रोटोजोआ भी एक तरीके का एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। जिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि आपको मलेरिया कॉज करता था, उस प्रोटोजोआ के अगेंस्ट ये दवाई काम करती है, ठीक है ना। आपने सुना होगा एंटी मलेरियल ड्रग, ठीक है, एंटी मलेरियल ड्रग ही क्लोरोक्वीन है, ये hydroxychloroquine, इसी को हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये एक्चुअली है क्या।
तो it has anti malarial and protozoal property, तो इसके पास एंटी मलेरियल और प्रोटोजोअल प्रॉपर्टी दोनों हैं। And it's a immunomodulatory effect, इसके पास इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट्स भी है, which is used for rheumatologic conditions. तो अगर रूमेटोलॉजिक कंडीशंस आती है, जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो जाता है, ठीक है ना, या और कोई भी रूमेटॉइड एसोसिएटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो उन जगहों पे हम इस ड्रग को यूज़ करते थे, ठीक है। तो आगे जो आपके काम की चीज़ें मैं उसी पे ध्यान देता हूँ, ठीक है। इंट्रोडक्शन में इसमें और ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये इसका केमिकल स्ट्रक्चर है जो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे। क्लोरोक्वीन और hydroxychloroquine में फ़र्क इतना है कि क्लोरोक्वीन इज अ, इसमें जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं एंड hydroxychloroquine, hydroxychloroquine में मैंने यहाँ पे जो रेड मार्क से मार्क कर रखा है, आप देख रहे होंगे ओ एच ग्रुप है। hydroxychloroquine में एक एक्स्ट्रा ओ एच ग्रुप है, ठीक है ना। हाइड्रोक्सिल ग्रुप को ही, वो, जो hydroxychloroquine का जो हाइड्रोक्सी है ना, वो इसी से आया है, ठीक है ना। उस ओ एच ग्रुप को ही हाइड्रोक्सिल क्लोरोक्वीन हम बोल रहे हैं। नेक्स्ट पेज पे अब आप जो ये स्क्रीन में अब आप देख रहे हैं, आ, या इससे आप एक और आगे आइए, आप पहले यहाँ पे जानिए कि मैं आज किन चार टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूँ। पहला है chloroquine, hydroxychloroquine, antiviral properties and SARS corona virus two, ठीक है ना। और जैसा कि मैंने आ, बोला है इट्स अ वुहान वायरस, तो मैं यहाँ वुहान वायरस या सार्स Corona virus टू दोनों ही नाम यूज़ करूँगा, ठीक है। तो chloroquine which is has a multiple effects on cellular organelles and functions. तो क्लोरोक्वीन के पास इस, इस ये मल्टीपल इफेक्ट्स शो करती है आपके सेलुलर फंक्शंस में और सेल में ऑर्गेनलीज जो होते हैं। सेल में ऑर्गेनलीज क्या होते हैं, मतलब कि मैंने आपको पहले भी पिछली वीडियो में भी समझाया था कि सपोज ये आपका घर है, जैसे मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ये मेरा घर है, ये मेरा रूम है। इस रूम में बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पे टेबल है, आ, मेरे सामने इस अभी स्क्रीन पे लैपटॉप खुला हुआ है, मोबाइल फ़ोन भी लगा हुआ है जिससे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, चेयर भी है जिस पे मैं बैठा हुआ हूँ, ठीक है ना। तो आप एक रूम को एक सेल समझ लीजिए, कोशिका समझ लीजिए एक, ठीक है ना। और इस रूम में ये सारा जो सिस्टम यहाँ पे रखा हुआ है इस वक्त, इसको आप उस सेल का पार्ट समझिए। जैसे ये एक रूम का पार्ट हुआ, टेबल इस रूम का पार्ट हुई, ये कंप्यूटर इस रूम का पार्ट हुआ, मैं इस रूम का पार्ट हुआ। अभी हम सब क्या हैं, हम इस कोशिका के ऑर्गेनल्स हैं, ठीक है ना, इसमें हम अंदर बसे हुए हैं। तो ऐसे ही hydroxychloroquine जो है ये सेलुलर और ऑर्गेनल फंक्शंस पे ही जाके एक्ट करती है, किसी तरीके से उसको आ, या तो कुछ काम को रोकती है या किसी चीज़ को एनहांस करती है। वो हम देखेंगे ए वन बाय वन कि वो क्या करती है बेसिकली, ठीक है।
तो, तो पहला जैसा मैंने आपको बताया it's an immunomodulatory effect, इसका इम्यूनोमॉड्यूलेटरी इफेक्ट है, तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस पे और रूमेटोलॉजिक कंडीशन जहाँ होती है हम उस पर यूज़ करते हैं इसको। Next is it's alkaline is vacuolar and lysosomal, जो ब्रैकेट में लिखा है alkaline is vacuolar, that means alkaline मतलब कि पीएच को इंक्रीज कर देना, ठीक है ना, बेसिसिटी ला देना किसी चीज में, ठीक है। क्लोरोक्वीन क्या कर रही है, बेसिक करेक्टर्स ला रही है। आ, बेसिक को हिंदी में आ, क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, बट आ, वो पीएच इंक्रीज कर रही है, ठीक है ना। एक होता है एसिड और एक होता है बेस, ठीक है ना। एसिड वो हो गए कि जो खट्टे रहते हैं टेस्ट में, और बेस वैसे समझ लीजिए जो कड़वे रहते हैं टेस्ट में, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये क्या कर रही है, ये बेसिसिटी को इंक्रीज करती है लाइसोसोम्स में, ठीक है ना। आपके सेल का एक पार्ट है जिसे हम कहते हैं लाइसोसोम, ठीक है ना। ये, ये जैसा रूम है, ये रूम सेल है, सेल में एक पार्ट है जिसे हम लाइसोसोम कहते हैं। उस लाइसोसोम में ये उसका पीएच इंक्रीज कर देती है। उससे होता क्या है वो हम आगे देखेंगे, पर और बाकी देखते हैं। आगे लिखा है chloroquine is an alkaline and next point is inhibits protozoal food vacuole functioning. तो ये इनिबिट करती है प्रोटोजोआ के फूड वैक्यूल में जो काम चल रहा है उसी को ख़त्म कर देती है, इसलिए वो प्रोटोजोआ भी ख़त्म हो जाता है, ठीक है ना। हमने बताया कि ये एंटी मलेरियल ड्रग है, तो इसे मलेरिया को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था, ठीक है ना। इसे सार्स Corona virus को ध्यान में रखते हुए नहीं बनाया गया था, ठीक है। तो ये एक एंटी मलेरियल ड्रग है, ठीक है। आगे क्या लिखा है, it inhibits endocytosis, lysosomal fusion and function. तो ये क्या क्या इनिबिट करती है, एंडोसाइटोसिस भी इनिबिट करती है। एंडोसाइटोसिस का क्या मतलब होता है, एंडोसाइटोसिस का मतलब होता है कि सपोज करिए ये रूम है ना, एक डोर है यहाँ पे, इस रूम में आप किसी को बाहर से अंदर आना है तो वो कैसे आएगा, डोर के पास आएगा, डोर को पुश करेगा और अंदर आएगा, ठीक है। या फिर कोई गेस्ट आते हैं जब घर पे तो कैसे होता है, डोर पे जो मेंबर्स होते हैं एक इस हाउस के, जैसे सपोज मैं इस मेंबर हूँ इस हाउस का, तो हम लोग डोर पे चले जाएंगे, उनको रिसीव करने हम लेके आएंगे, है ना। सेम एंडोसाइटोसिस भी आप इसी तरह के समझिए कि सेल के अंदर किसी को लेके आना है, ओके, यही एंडोसाइटोसिस और कुछ नहीं है, उस रूम में किसी को लेके आना है, ठीक है। Chloroquine is a zinc ionophore. Third point is a, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं आपको बताऊंगा, एक एक चीज समझाऊंगा कि ये फंक्शन ऐसा मतलब करता क्या है एक्चुअली, और ये क्यों सार्स Corona virus में भी अफेक्ट कर रहा था, ठीक है।
तो chloroquine is a zinc ionophore. Zinc ionophore in the sense कि this allows influx of zinc ions into cells. ये क्या करता है, ये जिंक आयन जो आपको याद है, आप सार्स Corona virus अगर किसी को पॉजिटिव हुआ होगा तो उसको जिंक के टैबलेट्स दिए जा रहे थे, है ना। तो किसी कारणवश से दिए जाते हैं चीज़ें, ठीक है, ऐसे बेवजह कुछ भी नहीं दिया जाता। डॉक्टर्स कभी आपको बिना किसी एविडेंशियल प्रूफ के कुछ नहीं देते, ठीक है। देखिए दुनिया में लोग बहुत कुछ कहते हैं कि वो, वो लोग वो दे रहे हैं या फलाना दवाई दे दी, कुछ और दवाई दे दी, पर मैं आपको एक बात बोलता हूँ, डॉक्टर जो कुछ भी दे रहा है वो कुछ सोच समझ के दे रहा है, वो बेवजह नहीं देता, ठीक है ना। आज वो एक चीज़ पढ़ेगा, उस पर काम करेगा, देखेगा, उसके बाद वो आपको परस्यू करेगा कि हाँ यार ये वाली दवाई भी चल सकती है, ठीक है। उस पर मैं थोड़ी देर में बात करूँगा, मगर अच्छे से आराम से बात करूँगा, पर आगे देखते हैं। तो जिंक आयंस को भी इन्फ्लक्स ये अंदर आने देता है। डैट मीन जिंक को, जिंक आयन सपोज अगर आ, बाहर है, इस रूम के बाहर है अगर जिंक आयंस, तो जिंक आयन जनरली इस रूम में आ नहीं सकते, ठीक है ना। समझ लीजिए शर्माते हैं थोड़ा, ठीक है, वो ऐसे घर में नहीं आ पाते, तो उनको किसी की ज़रूरत पड़ती है जो उसको बाहर से अंदर लेके आ सके, ठीक है। तो बस आप ये समझिए, जिंक आयंस को ना किसी की सहारा चाहिए, नहीं तो वो भारी खड़े रहते हैं, ठीक है। क्लोरोक्वीन कैसे वो सहारा देता है वो भी हम जानेंगे, और उससे होता क्या है वो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, आगे बताता हूँ। And it may have anti cancerous effects also, ठीक है। मैं आज कैंसर के ऊपर बात नहीं करूंगा, बट मैं डेफिनेटली एक दिन मैं कैंसर के ऊपर भी लेक्चर रखूंगा, काफ़ी सारे सीरीज ऑफ लेक्चर्स डालूंगा यहाँ पे कैंसर से रिलेटेड, ठीक है। वहाँ पे मैं काफ़ी दूसरे लोगों को भी बुलाऊंगा, तो वो एंटी कैंसरस इफेक्ट भी करेंगे हम एक बार ज़रा कि कैंसर के बारे में बताएं, बात करेंगे उस पर भी। And next thing is chloroquine binds to sialic acids. अब क्लोरोक्विन सियालिक एसिड पे बाइंड कर रहा है। अब सियालिक एसिड क्या है? It's a carbohydrate moiety, आप इतना ध्यान रखें। Carbohydrate in the sense sugar moiety समझिए, शुगर नॉर्मल ऐसा शुगर होता है ग्लूकोज टाइप, उसी का आप डेरिवेटिव समझिए, ठीक है ना। क्योंकि ज़्यादा सम चीज़ डेप्थ में जाऊंगा तो शायद आपको भी समझ नहीं आएगा, तो ऊपर ऊपर ही रखते हैं, ठीक है। बेसिक्स तरीकों पे बात करेंगे ताकि आपको भी समझ में आए और मैं भी शायद समझा सकूं अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट थिंग से जाने से पहले हम पुराने वाले स्लाइड पे वापस आते हैं ज़रा।
तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे remdesivir and chloroquine effectively inhibits the recently emerged novel corona virus in bracket 2019 corona virus in vitro. मैं मैं गौर आपको एक बार आप थोड़ा सा गौर फरमाइएगा कि यहाँ पे दो चीज़ें हैं, रेमडेसिविर एंड क्लोरोक्विन। रेमडेसिविर का तो आपने बहुत ही नाम सुना होगा, क्लोरोक्विन का आपने पिछले साल बहुत नाम सुना होगा, hydroxychloroquine, है ना। याद है जब trump ने मंगाई थी, trump बोला था hydroxychloroquine के बारे में, ठीक है ना, यूएस के फॉर्मर प्रेसिडेंट Donald trump. तो उन्होंने जब बोला तो hydroxychloroquine का उस टाइम बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा था। इंडिया से hydroxychloroquine के जो हमारा एक्सट्रैक्ट है, वो जो उसका रॉ मटेरियल है, जैसे वो बनती है, वो यहीं से गया था सारा। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे remdesivir and chloroquine effectively inhibit the recently emerged novel corona virus in vitro. ये स्टडी है, ठीक है ना, स्टडी ये फोर्थ ऑफ फरवरी 2020, आप ऊपर देख रहे होंगे डेट भी। तो ये अभी 4 फरवरी 2020 की रिसर्च पेपर है, आर्टिकल है जो पब्लिश हुआ हुआ है। मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। मैं बात करूंगा लेकिन हर चीज़ पे कि इस पेपर में एक्चुअली मेंशन क्या है, ठीक है। एक्चुअली जो यहाँ पे डायग्राम है ये मैं आगे आने वाली स्लाइड पे आपको अच्छे से समझा सकूंगा। अब आप जो देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा है chloroquine an endocytosis blocking agent inhibits Zika virus infection in different cell models, ठीक है। ये 2016 दिसंबर का एक पेपर है, तो जिसमें ये बोला गया है कि क्लोरोक्विन ने and it's an endocytosis blocking agent, ठीक है, जो इनिबिट करता है जीका वायरस के इन्फेक्शन को, ठीक है। अब ये हुआ क्या है, मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ कि क्लोरोक्विन करता क्या है यहाँ पे, कैसे उसने वो वायरस के इन्फेक्शन को रोका, ठीक है, और क्यों पिछले साल hydroxychloroquine का नाम बढ़ा और उसको एज अ प्रिवेंटिव मेजर हमने पेशेंट्स को देना चालू किया ताकि वो कोविड से रिकवर कर पाए, ठीक है। तो आप अभी जो आपके सामने स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे क्लोरोक्विन है नीचे, ऊपर मैंने Corona virus बना रखा है। ये आप ये जो लाइन देख रहे हैं आप ऐसे, इसमें बीच में एस टू, एस टू वही रिसेप्टर है जो सेल पे रहता है जिससे Corona virus का स्पाइक प्रोटीन जो है आके इंटरेक्ट करता है। Corona virus का स्पाइक प्रोटीन को इंटरेक्ट करता है एस टू मॉलिक्यूल से, जो कि कहाँ प्रेजेंट है, सेल के मेम्ब्रेन के ऊपर है। आप ये जो देख रहे हैं ना, ये समझ लीजिए इस रूम की चार दीवारें हैं। अभी आपको शायद एक ही दीवार नज़र आएगी, बट ये चार दीवारें ही होती हैं, ठीक है। सपोज ये पीछे वाला वॉल जैसे, ये एक दीवार अभी आप समझ लीजिए।
ठीक है, ये Corona virus अभी बाहर है, इसको कहाँ आना है इन्फेक्ट करने के लिए? सेल के अंदर। तो ये सेल के अंदर कैसे आता है आप ध्यान से देखिएगा कि ये स्पाइक प्रोटीन से साथ इंटरेक्ट करता है और ये एक एंडोसोम बनाता है। ठीक है, एंडोसाइटोसिस में एंडोसोम बनता है। ठीक है, उसके बाद ये एंडोसोम जाके फ्यूज हो जाता है। कहाँ? ये जाके फ्यूज मतलब कि सपोज चिपक जाता है लाइसोसोम के साथ। ठीक है, एंडोसोम और लाइसोसोम का फ्यूजन हो जाता है। ठीक है, दोनों आपस में मिल जाते हैं और ये अंदर एंटर कर जाता है लाइसोसोम में। अब यहाँ किया क्या क्लोरोक्वीन ने? क्लोरोक्वीन सेल मेम्ब्रेन पार किया। क्लोरोक्वीन को कोई नीड नहीं था, किसी का भी जरूरत नहीं था, वो बाहर से दरवाजे को धकेल के अंदर घुसाया, अंदर घुसा और सीधा कहाँ गया? वो सीधा जाके पहुंचा लाइसोसोम में। ठीक है, ये जो पेपर यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, इस पेपर में यही स्टडी बताई गई है। इसने किया क्या, ये गया लाइसोसोम पे जाके अंदर घुस गया और नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाता हूँ इसने क्या किया। यहाँ पे एंडोसोम्स में और लाइसोसोम्स में इसने पीएच को इंक्रीज कर दिया। ठीक है, जब पीएच इंक्रीज कर दिया तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे लाइसोसोमल फंक्शंस खराब हो गए। देखिए मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ, लाइसोसोम के लिए लाइसोसोम एक बहुत एसिडिक एनवायरनमेंट पे काम करता है, बहुत एसिडिक एनवायरनमेंट पे। ठीक है, क्लोरोक्वीन ने उस एसिडिक एनवायरनमेंट को चेंज करके एक बेसिक एनवायरनमेंट में चेंज कन्वर्ट कर दिया। तो सीधी सी बात है, अगर सपोज आप पानी पे गुजारा करते हो, ठीक है, आप पानी पी के काम चला रहे हो और मैं आपको विनेगर पीने को दे दूं या फिर मैं सर्फ पानी में घोलूं और मैं वो पिला दूं आपको, पी लोगे आप? नहीं ना, मामला बिगड़ जाएगा ना सारा। ठीक है ना, हो सकता है हॉस्पिटल भी जाना पड़ जाए। सेम यहाँ पे क्लोरोक्वीन ने किया, क्या किया, उसको भी चाहिए था तो एसिडिक एनवायरनमेंट, और अंदर घुस के बना दिया सारा बेसिक ही बेसिक। कैसे बना दिया? आ, जो आप यहाँ पे ब्लू कलर का ये देख रहे हैं ना, ये प्रोटॉन पंप है। ठीक है, ऑल्दो इस पेपर में भी इसमें यहाँ पे डाउटफुल है कि वेदर ये प्रोटॉन पंप को इनिबिट किस सेंस में करती है, वो यहाँ पे ये भी डाउटफुल है, बट अब पीएच इंक्रीज करती है ये कंफर्म है, बट कैसे कर रही है कि शायद ये प्रोटॉन जो पंप है ये इसको इनिबिट कर देती है। प्रोटॉन मतलब H प्लस आयन, ये बेसिकली एसिडिक एनवायरनमेंट के लिए ही ज़रूरी होते हैं। ठीक है, जब आपने इन एंट्री बंद करवा दी है प्रोटॉन्स आयन की, H प्लस आयन्स की अंदर ये लाइसोसोम में एंटर ही नहीं कर सकते, तो किस बात का एसिडिक एनवायरनमेंट फिर, ठीक है ना, वो बेसिक ही हो जाना है। ठीक है, और बाकी काम क्लोरोक्वीन कर देता है। अब इस बेसिक एनवायरनमेंट से क्या हुआ, ये इस जो वायरस था ये कुछ भी नहीं कर पाया, ये अंदर गया और ये यहीं का यहीं डैमेज हो गया।
ठीक है। नहीं तो फिर ये यहाँ आता और ये लाइसोसोम इस पर एक्ट नहीं कर पाता और ये इसको निकाल के बाहर आ जाता, ठीक है ना। यहाँ पे इसका डिग्रेडेशन होता और ये अपना आरएनए वगैरह भी भेजता और वो सब चीज़ें भेजता। ये इसको नेचुरल है, ये चाहिए होता है, ठीक है ना। बट यहाँ पे इसे अल्कलाइन पीएच मिला, लाइसोसोम इस पर एक्ट ही नहीं किया। जब लाइसोसोम इस पर एक्ट नहीं किया तो बस फिर काम तो कुछ हुआ ही नहीं, फिर वायरस वहीं का वहीं ऐसे का ऐसे ही पड़ा रहा, वो रेप्लिकेशन कर ही नहीं पाया अपनी। नेक्स्ट जो सेकंड जो थिंग है, जो कि एक रिसर्च पेपर है जिस जो कि आपका 2014 अक्टूबर में पब्लिश हुआ है, chloroquine is a zinc ionophore, ठीक है। जो आप अभी स्लाइड अप, अपने टीवी इस पे मोबाइल स्क्रीन या टीवी स्क्रीन जिस पे भी आप अभी देख रहे हैं इसको, अब देखिएगा कि Z N two plus normally जब एंटर करने की कोशिश करता है, जो सबसे इधर आपको दिख रही होगी लेफ्ट साइड में, वहाँ पे मैंने आपको बताया शर्मीला होता है, ये अकेला नहीं आ पाता, तो आ रहा है बट नहीं जा, अंदर नहीं एंटर कर पा रहा, इसकी हिम्मत ही नहीं हो रही अंदर घुसाने की, ये वहाँ से वापस चले जा रहा है। क्लोरोक्वीन ने क्या किया, इसको पकड़ा, बोला आ भाई अंदर आ। देखो आप डायग्राम में देख रहे हो, पकड़ा, अंदर आया, घुमा, छोड़ दिया, जा भाई कोई दिक्कत नहीं है भाई, गेट में ही तो क्रॉस करना है ना, मैं लेके आऊँगा तेरे को। क्लोरोक्वीन ने हेल्प करी इसको, ठीक है। जिंक आयंस अंदर आ गए। अब इसके अंदर आने से हुआ क्या, क्यों हमें जरूरत पड़ रही थी जिंक आयंस की, ठीक है ना। कौन लाया अंदर, किसने हेल्प करी, क्लोरोक्वीन ने, वही hydroxychloroquine HCQ, ठीक है। नेक्स्ट पेपर पढ़िए, क्या किया इस जिंक ने। Zn2+ plus inhibits coronavirus and artery virus RNA polymerase activity in vitro and zinc ionophores block the replication of these viruses in cell culture. Uh, first of all, the study is in in vitro conditions, that means lab conditions में ये study की गई है अभी। uh, मैं ये नहीं बोल रहा कि किसी ह्यूमन पे स्टडी की गई है, ये सारे के सारे जितना भी मैं आपको बता रहा हूँ अभी ये इन विट्रो स्टडीज़ हैं और प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स हैं, रिजल्ट्स ख़राब नहीं है, रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं। आ, थोड़ी जो इसके बाद की स्लाइड्स हैं मैं आपको ह्यूमन ट्रायल्स भी दिखाऊंगा, ठीक है। आप ये मत समझिएगा कि इनने इन विट्रो स्टडीज़ दिखाई है, इन वीवो स्टडीज़ है ही नहीं, इनने बात ही नहीं करी है इस इन वीवो स्टडीज़ के। मैं इन वीवो स्टडीज़ के बारे में बात करूंगा और इन वीवो स्टडीज़ के साथ हुआ क्या है मैं उस पर भी बात करूंगा, आप थोड़ा सा समय दीजिए मेरे को बस। तो Z N two plus क्या कर रहा है, आरएनए पॉलीमरेज की एक्टिविटी को इनिबिट कर रहा है। आरएनए पॉलीमरेज मतलब, नेक्स्ट स्लाइड देखिए, अब आप नीचे देखिएगा, ऊपर वाला मैं समझा चुका हूँ आपको। नीचे आप जेड एन टू प्लस देख रहे होंगे, क्लोरो hydroxychloroquine का स्ट्रक्चर देख रहे होंगे आप। क्लोरोक्वीन ने हेल्प करी जेड एन टू प्लस की एंटर करने के लिए inside the cell. Z N two plus अंदर आ चुका है। जेड एन टू प्लस की एक प्रॉपर्टी है, क्या प्रॉपर्टी है कि ये R N A dependent R N A polymerase के साथ इंटरेक्ट करता है। R N A dependent R N A polymerase क्या होता है पहले वो जान लीजिए। नाम से पता चल रहा होगा, डिपेंड किस पे करता है, आरएनए पे। पॉलीमराइजेशन किसका कर रहा है, आरएनए का। मतलब कि मैं आपको अगर आ, थोड़ा सा सम, समझाने की कोशिश करूँ, क्योंकि ये थोड़ा टेक्निकल हो जाएगा कि मेरे को भी थोड़ा समझ नहीं आएगा कि मैं कैसे समझाऊँ। पर सपोज ये वायरस है ना, हमें क्या पता है, it's a single stranded RNA virus. Corona virus जो है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस है। इसको तो आरएनए को क्या करना है, अपना रेप्लिकेशन करना है। मतलब एक वायरस से तो काम नहीं होने वाला ना, वायरस अंदर आएगा, इन्फेक्ट कैसे करेगा, जब अपने सारे बहुत सारे सेल ऐसे वायरस बना लेगा तभी इन्फेक्शन होगा, है ना। तो वो बहुत सारे बनाने के लिए उसको आरएनए का सिंथेसिस करना पड़ेगा, ठीक है। तो आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज क्या करता है, उस जो ये सपोज जो वायरस आया है अभी उसका आरएनए है, इसके ऊपर ये बैठेगा और आरएनए का एक और स्ट्रैंड बना देगा सेम इसी के जैसा, ठीक है ना। It's an RNA dependent RNA polymerase, ठीक है। ऑल्दो वो कॉम्प्लीमेंट्री रहेगा, बट मैं आपको समझा नहीं सकता कि कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है और वो क्या होता है। पर ये एक और आरएनए का स्ट्रैंड बना देता है, आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज एक और आरएनए का बना दिया, और बनाएगा, एक और बनाएगा, एक और बनाएगा, बनाते बनाते इतने सारे नंबर बना देगा और आपको वो सेल में इतना सारा वायरस लोड हो जाएगा और फिर आपको इन्फेक्शन होना ही होना है, कोई भी नहीं रोक सकता फिर उस इन्फेक्शन को। अगर वो बहुत सारा आरएनए लोड बना देता है तो फिर इन्फेक्शन को रोका नहीं जा सकता, ठीक है ना। अब देखते हैं फिर आगे क्या होता है। तो मैंने क्या बताया, ये Z N two plus interact करता है किसके साथ, आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज के साथ। किया क्या इसने, ये जाके एक ऐसी साइट पे बैठ जाता है जो कि इसे आरएनए नहीं बनाने देती। अभी मैंने क्या बताया, ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए था, जो वायरस आया अंदर, सपोज ये वायरस है, ये अंदर घुस गया सेल के, ठीक है, इसने अपने आरएनए छोड़ दिया, ये आरएनए इसका है। अभी ये इस पर चिपक गया आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पर, ये आरएनए नहीं बना पा रहा, ठीक है ना। एक और आरएनए बनाना, अभी बहुत सारे बनाने ताकि इन्फेक्शन कर सकें, बट अब नहीं बना रहा। क्यों? ये जेड एन टू प्लस जो आया है ना, इसने इसकी एक्टिविटी ख़राब कर दी।
ठीक है, तो ये काम करता है जिंक आयन, Zn मतलब जिंक, ठीक है ना। आप देख रहे होंगे जिंक कंसंट्रेशन जैसे जैसे बढ़ता गया वायरल आरएनए लोड कम होता चला गया, ठीक है। ये स्टडी है, आप पेपर में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही है, आप जाइए देखिए पढ़िए। मैं, मैं अभी भी क्लियर करता हूँ, कोई भी चीज़ जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ सब कुछ साइंटिफिक एनालिसिस के बाद ही मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ। मैंने सारा पेपर पढ़ने के बाद, ये पीपीटी तैयार करने के बाद ही मैं आपको सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, बेवजह मैं कुछ नहीं बोल रहा, सब कुछ पब्लिश्ड है, सबकी रिसर्चेज हैं और ये ट्रुथ है, ऐसा ही होता है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, ठीक है ना। Next, structure and molecular modelling studies reveal a new mechanism of action of chloroquine and hydroxychloroquine against SARS coronavirus 2 infection. ठीक है, अब एक न्यू मैकेनिज्म क्या है वो हम देखते हैं। अब जो आप स्लाइड पे देख रहे हैं ये है सियालिक एसिड, ठीक है। आप ऊपर देखेंगे छोटा सा आपको सियालिक एसिड दिखेगा, उस पर क्या हो रहा है आप देख रहे हैं, क्लोरोक्विन जाके इंटरेक्ट कर रहा है सियालिक एसिड के साथ। क्लोरोक्विन सियालिक एसिड के साथ भी इंटरेक्ट कर देता है, ठीक है। जो मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट पेपर्स दिखा रहा हूँ ना, ये डिफरेंट डिफरेंट रिसर्चेज है। एक रिसर्च पेपर ने बोला कि क्लोरोक्विन लाइसोसोम में जाके पीएच इंक्रीज करता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि क्लोरोक्विन कुछ और नहीं कर सकता, ठीक है ना। ऐसा मत समझना कि सिर्फ भैया उस पेपर में तो ये बोला कि क्लोरोक्विन जिंक आयन के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, इस पेपर में बोल रहा है कि सियालिक एसिड के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। देखिए भाई बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं मेरे पास, आप जब वो मेडिसिन लेते हैं ना तो उसमें ये मत समझिए कि एक ही मॉलिक्यूल जाता है, आपके बॉडी में ना बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जाते हैं, ठीक है ना। जो मेरे को ये क्लोरोक्विन भेजी बहुत सारे, कुछ दूसरा वर्क करेंगे, कुछ दूसरा वर्क करेंगे, ओके। घर में भी ऐसे ही है ना, सपोज किसी घर में चार लोग रहते हैं तो एक कुछ काम करता है, कोई घर संभाल रहा है, कोई बाहर का काम देख रहा है, कोई पढ़ाई कर रहा है, या कोई कुछ जॉब कर रहा है, या कुछ भी कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट सबको काम है ना, है सब इंसान ही, सब एक ही घर में रहते हैं, है ना। तो सेम यहाँ पे भी है, क्लोरोक्विन ही है वो, बट फंक्शन सबके अलग, कोई कुछ कर सकता है, कोई कुछ कर सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि भैया ये एक वही काम करना चाहिए, ठीक है, it's not possible. Sialic acid के साथ बाइंड कर गया ये। अब इसने किया क्या, मैं आपको एक छोटी सी एक बात बताता हूँ जो इस पेपर में पब्लिश हुई हुई है। आ, जब वायरस आता है और एस टू रिसेप्टर के साथ कंबाइन होता है तो ऑल्दो ये सियालिक एसिड मेजोरिटीली एस टू रिसेप्टर के पास इतने नहीं देखे जाते, बट फिर भी देखे जाते हैं, फिर भी इनका नंबर रहता है, इनकी प्रेजेंस रहती है, ठीक है। हुआ क्या, इन्होंने इंटरेक्शन किया, क्लोरोक्वीन अभी सियालिक एसिड से बाइंड है। जब Corona virus आता है और एस टू के साथ रिएक्शन करता है तो इस पेपर के अकॉर्डिंग कुछ पार्ट उसका सियालिक एसिड के साथ भी इंटरेक्शन करता है, और वहीं वो सियालिक एसिड की इंटरेक्शन इनिबिट कौन कर रहा है, क्लोरोक्वीन। क्यों? क्लोरोक्वीन उसकी जगह ऑक्यूपाई किए हुए है, ठीक है। सपोज मुझे वापस, मैं वही एग्जांपल लेता हूँ, मुझे इस घर में आना है, बट दरवाज़ा भी है, बट मैंने बाहर से बंद कर दिया है, और जो सामान आ रहा है ना उसको समझ में नहीं आता कि ये डोर को ओपन कैसे किया जाए। ओके, आप इतना सा समझिए कि सम कुछ लैश लगा दिया है मैंने, वो बंद है डोर, वो ओपन नहीं है, पर वो अब अंदर नहीं आ सकता, ठीक है। This is chloroquine in, uh, in the when it interacts with the sialic acid, ठीक है। I think I've covered the all the four things. Yes, so you need to remember three things. First is alkaline nature of lysosome, second thing is zinc ion interaction, and third one is, uh, your, uh, sialic acid interaction, which is the most important interaction, ठीक है। दैट दिस, ये जो पेपर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है। इस पेपर में बहुत सारी और भी चीज़ें, देखिए मैं सारी चीज़ें नहीं बता सकता और ना ही मैं यहाँ सब कुछ डाल सकता, क्योंकि फिर वो पेपर रीडिंग हो जाएगा पूरा। अब जाइए अगर आपको देखना है, मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे समरी समराइज करके आपको बता दिया है। इस, इससे अच्छा शायद आपको समझ में भी नहीं आएगा, पेपर पढ़ लोगे तब भी शायद समझ में नहीं आएगा, क्योंकि पेपर पढ़ के समझना उसको वो भी एक टेक्निक है, ठीक है। सबको समझ में नहीं आ पाता पेपर, हम भी पढ़ते थे, हमें भी कभी-कभी समझ नहीं आते थे चीज़ें, बाद में जब पढ़ने चालू किए, उनको समझने की कोशिश करी, तब समझ में आने लगे। बट एक्सट्रैक्ट करना चीज़ों को थोड़ा टफ रहता है, बट अगर आपका मन करता है आप पढ़िए, ज़रूर पढ़िए, पेपर पढ़ना चाहिए। ये रिसर्च पेपर्स होते हैं, वो आप पढ़िए उनको, ठीक है। अब जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, आ, मैं चाहता हूँ आप थोड़ा अब धैर्य ध्यान से देखिए इसको और समझने की कोशिश करिएगा हर एक पॉइंट को जो भी मैं यहाँ पे बोलने वाला हूँ, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होने वाले हैं, ठीक है ना। आ, सबसे पहले हेडिंग पढ़िएगा आप। ये पेपर पब्लिश हुआ हुआ है, ठीक है, 2020 में, आ, आ, मंथ नहीं पता मेरे को, बट ध्यान से देखिए।
Outcomes of 3737 COVID-19 patients treated with hydroxychloroquine, azithromycin and other regimens in Marseille, France. तो मार्सियल फ्रांस में एक स्टडी की गई जहाँ पे पेशेंट्स को hydroxychloroquine और azythromycin दिया गया। ठीक है, कितने पेशेंट्स को? Three seven three seven, three thousand seven hundred thirty seven patients को हमने आ, ये दोनों ड्रग्स दिए। मैं पूरा पेपर आ, नहीं चला रहा, फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाइए पढ़िएगा। पर <clears throat> जो मैं यहाँ पे चीज़ें बता रहा हूँ मैं मार्क कर दिया, आप स्क्रीन पे चल ही रहा होगा आपके, आप पढ़िए ज़रा। एब्स्ट्रैक्ट में बैकग्राउंड में ग्रीन कलर से क्या लिखा है ध्यान से देखिएगा। तो in our institute in Marseille France we initiated early and massive screening of corona virus disease, hospitalization and early treatment with HCQ and azithromycin was proposed for the positive cases. ठीक है ना, तो इन्होंने क्या प्रपोज किया, पॉजिटिव केसेस जो आ रहे थे आ, उनको अर्ली ट्रीटमेंट दी गई, किसके थ्रू, hydroxychloroquine और azythromycin दी गई उनको। ठीक है ना, उसके बाद क्या होता है, मेथड्स में we retrospectively report the clinical management of 3737 screened patients, including 3119 treated with hydroxychloroquine and azithromycin, 200 uh, milligrams of oral, okay, uh, let it be, Lord, for at least uh, 3 days, and 618 patients treated with other regimes. ठीक है ना, उनको कुछ और दिया गया। Outcomes were death, transfer to the intensive care unit, less than 10 days of hospitalization and viral shedding. अब आप रिजल्ट में देखिए, the patient's mean age was 45 and in which 45% were male and the case fatality rate was 0.9%. Okay, that's way, but uh, the fatality rate was only 0.9%. ठीक है ना। अब आगे मैं एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ। Next slide. Indeed, among the candidate treatments, only three main drugs, which is remdesivir, lopinavir, or ritonavir and HCQ have been tested in large comparative studies. Okay, lopinavir, ritonavir and remdesivir have not clearly demonstrated efficacy but are associated with many adverse events.
आप ड्रग्स के नाम पढ़ रहे हैं, लोपिनावीर, रिटोनावीर एंड रेमडेसिविर। रेमडेसिविर मैं फिर से बोलता हूँ, have not clearly demonstrated efficacy but are associated with many adverse events. Many adverse events in the sense कि साइड इफेक्ट्स आप समझ लीजिए, ठीक है, काफ़ी सारे देखे गए। HCQ has demonstrated its efficacy in reducing viral shedding persistence and improving clinical status in observational और randomized clinical trials, ठीक है ना। इनके clinical trials, randomized clinical trials भी हुए हैं, तो वो वाली बात तो आप छोड़ ही देना कि यहाँ पे रैंडमाइज नहीं था ट्रायल, रैंडमाइज ट्रायल में भी, क्योंकि जो इनके पार्टिसिपेंट्स हैं उसमें रैंडमाइज ट्रायल भी किया गया है। आप उन सब चीज़ों में मत जाइए, बट इट्स अ, तो मतलब ये उनको समझ में आ जाएगा जिन्हें पता है ये सब चीज़ें, ठीक है ना, आपको ये जानने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। जो आपके मतलब की चीज़ें मैं सब समझाऊंगा, ठीक है, और कुछ भी नहीं छोड़ने वाला। In addition, we performed a recent meta-analysis of 20 available reports, including one lakh five thousand forty patients, demonstrating that in clinical studies, chloroquine and its derivatives improve clinical and biological outcomes and reduce mortality by a factor 3 in coronavirus disease 2019. In addition, we recently reported a very low mortality rate. Mortality rate मतलब मृत्यु दर. In a retrospective analysis of more than 1000 patients early treated with a combination of hydroxychloroquine and azythromycin with a very low and mild adverse events. ठीक है, the rate was only 2.3%. ठीक है ना। तो इन्होंने बाद में एक और रेट्रोस्पेक्टिव एनालिसिस करी 1000 पेशेंट्स में, जिसको अर्ली ट्रीटमेंट दिया गया HCQ और एजिथ्रोमाइसिन के साथ, जिसमें उन्होंने पाया कि एक लो और माइल्ड एडवर्स इवेंट्स वहाँ पे दिखेंगे, जो कि अप्रोक्सीमेटली 2.3% थे, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, ध्यान से देखिएगा। 3737 पेशेंट्स हैं, ठीक है, जिसमें से आप ये आ, ये ऐसे ही ट्रायल होता है, ये ट्रायल का रिजल्ट है एक्चुअली, मैं पता नहीं मेरे को आपको कितना समझ में आएगा, बट आ, शायद आ ही जाए सब कुछ, क्योंकि बहुत अच्छा पेपर है, ठीक है। 3119 पेशेंट्स रिसीव्ड HCQ और azythromycin in less than और इक्वल टू 3 डेज, ठीक है, and 618 patients received other treatments, मतलब 618 को कुछ और दिया गया और 3119 को आ, 3 दिन के अंदर अंदर HCQ और एजिथ्रोमाइसिन दिए गए, ठीक है।
उसमें से 618 में से 218 को HCQ और azythromycin मोर देन 3 डेज में दिए गए, ठीक है। 101 को सिर्फ और सिर्फ HCQ दिया गया, एक 137 को सिर्फ और सिर्फ azythromycin दिया गया, 162 को ना ही तो HCQ दिया गया ना ही azythromycin दिया गया। आगे देखते हैं आप, अब इसका रिजल्ट देखिएगा क्या हुआ उनके साथ। आ, ग्रीन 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 डॉट्स देख रहे हैं, उसमें यहाँ पे ब्लू ब्लू आपको दिखाई देगा एक चीज़ जहाँ पे लिखा है HCQ and azithromycin in less than और इक्वल टू 3 डेज, मतलब इन्फेक्शन होने के 3 दिन के अंदर अंदर अगर ये अर्ली ट्रीटमेंट में अगर एजिथ्रो ये तो हमारा azythromycin और hydroxychloroquine को साथ में दिया गया तो जितना ही ग्रीन ग्रीन एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये पेशेंट सर्वाइवल रेट है, उतना ही जल्दी पेशेंट आपका सर्वाइव किया, ठीक है ना, या उतना ही ज़्यादा पेशेंट आपका सर्वाइव किया। जब अदर ट्रीटमेंट दिए गए, ठीक है, जब आप यहाँ पे देख रहे होंगे तो यहाँ पे चीज़ें ख़राब होती चली गई, ठीक है, अदर ट्रीटमेंट्स में। एंड फिर हॉस्पिटलाइजेशन, जिन और को कुछ को हॉस्पिटलाइजेशन हुआ लेस देन 10 डेज़ के अंदर, जहाँ पे कुछ भी नहीं दिया गया, ठीक है, और सीवियरिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई, वेरी सीवियर के कैटेगरी में उनको डाला गया और आईसीयू तक जाने की नौबत आ गई, ठीक है ना। नेक्स्ट थिंग, रिजल्ट में मैं एक चीज़ है ध्यान से पढ़िएगा। Our global mortality rate was 0.9% only and the mortality rate was 0.5% among patients treated with hydroxychloroquine and azithromycin within 3 days. अगर 3 दिन के अंदर अंदर HCQ और azythromycin के साथ उनका ट्रीटमेंट किया गया तो मोर्टेलिटी रेट जो था वो सिर्फ 0.5% रह गया, 0.5% रह गया सिर्फ, ठीक है ना। Whereas no death was observed in patients greater than 60 year old in our study. The proportion of deaths under 60 year was 3.5, 4.3, 9.8 and 19% in। ये हिसाब था इनका, जिसमें उन्होंने ये बोला है कि जब HCQ और azythromycin को हमने दिया तो मोर्टेलिटी रेट गिर के कितना रह गया, 0.5% तक रह, हमें डाटा मिला, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे देखिए अब आप क्या मिलता है data. Other antiviral compounds including remdesivir and hyperimmune gamma globulins may have antiviral activity at an early stage of the disease, although there is no data, no convincing published data or report comparable to that of oseltamivir at early stage of influenza, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है ये कि other antiviral compounds like remdesivir या फिर हमने हाइपर इम्यून गामा ग्लोबुलिन्स अगर दिए तो उनका कोई डाटा अवेलेबल नहीं है, ठीक है ना, कि वो अपनी स्टडी में क्या शो कर सकते हैं, ठीक है ना। Taking into account the association between low blood zinc levels and poor clinical outcomes, zinc supplementation should be also considered as recently reported, ठीक है। इसलिए मैंने आपको बोला कि डॉक्टर्स ने जिंक लेने पे जोर दिया था और जो भी पेशेंट्स पॉजिटिव होते हैं दिल्ली में तो जिंक टैबलेट्स दी गई थी, मुझे पता है जितना, बाकी जगह का मेरे को पता नहीं है, ठीक है, बट हाँ जिंक टैबलेट्स दिए गए थे, सबको दिए गए हैं। तो यहाँ पे भी वही बात लिखी है, zinc supplementation should be also considered as recently reported. तो जिंक का सप्लीमेंटेशन मतलब जिंक को देना और ज़्यादा इंक्रीज करना, वो एक आ, उसको एक अच्छी तरीके से देखा गया, उसको रिपोर्ट भी किया गया। And however the choice of the best treatment should be made according to its safety profile, ठीक है ना। ऑब्वियसली हम बेस्ट चीज़ को कैसे ढूंढेंगे, आप सेफ है तो ही तो वो बेस्ट है ना, अगर सेफ नहीं होगा तो फिर बेस्ट किस काम का। Okay, and better for HCQ azythromycin than for remdesivir, and in bracket it is mentioned that adverse events leading to cessations of treatment in 0.9% in our study versus 12% for remdesivir, ठीक है ना। तो रेमडेसिविर में कितना दिख रहा है, 12%, क्लोरोक्विन का कितना दिख रहा है, 0.9%। ओके, मैं सिर्फ एक पेपर कोट नहीं करूंगा, आगे और भी पेपर हैं, तो कृपया करके ये ना सोचे कि एक पेपर कोई कोट करके बोला जा रहा है, ठीक है ना। मैं जस्ट एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ क्योंकि इस पेपर में काफ़ी सारे प्रूफ्स हैं, मैं बाकी के पेपर्स सारे पढ़ नहीं सकता यहाँ पे बस, ठीक है। आगे चलते हैं। जो नेक्स्ट आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, मैं आपको बस इसमें एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ऑल्दो ये चार्ट बहुत अच्छा है, ठीक है, ये उसी रिसर्च पेपर में ही है, बस मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे मेंशन कराना चाहता हूँ। देखिए आप phase one, phase two, phase three, phase four, यहाँ चार फेसेस हैं, जिसमें आप फेज़ थ्री के बाद देखेंगे इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स जो है वो इंक्रीज होता जा रहा है, एंटीबॉडी रिस्पॉन्स भी इंक्रीज होता जा रहा है, ठीक है ना, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। लेकिन उस इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होने से पहले जो दो फेज़ हैं जिन्हें हम अर्ली फेजेस बोलते हैं, जिन्हें हम अर्ली स्टेजेस बोलते हैं, जब वहाँ इन्फेक्शन देखा जाता है अर्ली स्टेजेस में, तो आप देखेंगे, सिर्फ आप एक ही चीज़ नोटिस करिए क्योंकि मैं आपको वही नोटिस करवाने आया हूँ यहाँ, hydroxychloroquine पे पॉजिटिव है और उसके नीचे अगर देखेंगे आप, फेज़ वन में मैं बात कर रहा हूँ, नीचे देखेंगे अगर आप, रेमडेसिविर पे क्वेश्चन मार्क है।
फेज टू में भी क्लोरोक्वीन जो hydroxychloroquine है उसमें पॉजिटिव है, रेमडेसिविर पे क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। फेज थ्री hydroxychloroquine पे क्वेश्चन मार्क है और टोक्लिजुमैब, ठीक है, टोक्लिजुमैब जो कि इंडिया में भी रिकमेंड किए गए थे, I know, ठीक है, रेमडेसिविर के अलावा इसे भी रिकमेंडेशन किया गया था, फेज़ थ्री में इस पर भी क्वेश्चन मार्क है। यानी कि जब चीज़ें इन्फेक्शन ज़्यादा हो गया, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्सेज आने लगे, स्टेरॉइड्स दिए गए थे ना इसे ही सप्रेस करने के लिए, साइटोकाइन स्टॉर्म को सप्रेस करने के लिए दिए गए थे ना बाद में, वो साइटोकाइन स्टॉर्म आने से पहले की मैं बात कर रहा हूँ, तो hydroxychloroquine ने बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए हैं इनके पेपर में। अर्ली स्टेजेस पे HCQ was a better, ठीक है ना, ओ, और ऐसा छोटे पैमाने पे बेटर नहीं बोल रहा मैं, जो ये पेपर पढ़ने के बाद और आगे वाले आने वाले पेपर पढ़ने के बाद जो चीज़ें सामने आई है ना, वो रिजल्ट काफ़ी प्रॉमिसिंग है HCQ को, ठीक है। आगे चलते हैं। अब मैं बहुत ज़रूरी बात करने वाला हूँ। अब जो आप ये स्क्रीन पे देखने वाले हैं, जो आप अब शायद देख रहे हैं, ये यूएस के फॉर्मर प्रेसिडेंट Donald trump का एक पिक्चर है। आ, मुझे माफ़ कीजिएगा कि हिंदुस्तान टाइम्स को यहाँ कोट करना पड़ रहा है क्योंकि मैं आपको एक्चुअल चीज़ नहीं दिखा सकता। एक्चुअल चीज़ मैं इसलिए नहीं दिखा सकता क्योंकि वो डिलीट हो चुकी है। आ, इनका ये यूट्यूब से ही मिल गया था मेरे को, ये इनका प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए थे तो वहाँ पे उन्होंने बोला था, where you can see here Trump बोलते हैं, quote, I think hydroxychloroquine works in initial stages, unquote. So hydroxychloroquine works in initial stages. ये Donald trump ने आ, मार्च 22, 2020 को कहा था, ठीक है। पीछे आइए वापस, हाइड क्या बोला इन्होंने, hydroxychloroquine works in early stages. दो स्लाइड्स पहले आते हैं, सॉरी एक स्लाइड पहले आते हैं। आ, क्या लिखा है यहाँ पे, phase one and phase two, early stages में क्या काम कर रहा है hydroxychloroquine. आपको एक बात बताऊं, मेरे को trump से या किसी से कोई लगाव नहीं है, पर आ, अगर कोई कुछ कह रहा है और भी उस देश का राष्ट्रपति को जब कुछ कह रहा है जो जो देश शायद शायद टेक्नोलॉजी में और बाकी सब चीज़ों में काफ़ी आगे है, ठीक है ना, कुछ तो बात है उस देश में भी। वो आपको पता है अमेरिका में क्या हाल हुआ था ना, आप सब नहीं देखा है अपने टीवी चैनल्स पे, जब वहाँ पे डेथ हुए बहुत हुए। और क्या कुछ गलत है इसमें मुझे आज बताइए। ये पेपर बाद में पब्लिश हुआ है, ठीक है ना, जो ये मैंने अभी आपको दिखाया। trump ने उसको पहले बोला और इन्होंने भी क्या बोला, I think hydroxychloroquine works in initial stages. इन्होंने गलत नहीं बोला था। इनके साथ हुआ क्या, इनका ट्वीट डिलीट किया गया। जो मैंने ये वीडियो बनाया था इससे पहले, अगर आप वीडियो देखेंगे, इनका ट्वीट डिलीट किया गया Twitter ने, इनके पोस्ट डिलीट किए Facebook ने, इन्हें बैन करा गया सारे सोशल मीडिया अकाउंट से। उसके बाद ये बोल ही नहीं सकते थे। वो Twitter जो शायद अभी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की <laughs> बयान ही दे रहा है, वो पता नहीं क्या है वो Twitter, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा उसका। वो आज इतना बड़े लेवल पे अपने आप को समझ रहा है कि दुनिया में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की उसने दुकान खोली है, उस Twitter ने। एक प्राइवेट कंपनी है छोटी सी, ठीक है ना, जिसमें मैक्सिमम फोर फोर करोड़ और फाइव करोड़ मैक्सिमम सब्सक्राइबर्स होंगे जो होंगे, ठीक है ना। मैंने उस दिन भी बोला था, जिसमें से एक करोड़ सल्लू भाई के फ़ैन है हमारे, है ना, और बाकी के एक करोड़ बोट्स होंगे उसमें। तो ये तो उस Twitter की है बातें, जो पता नहीं आज उसे हुआ क्या है कि सारी दुनिया में क्या हो रहा है, कौन बात करेगा वो डिसाइड करेगा, किसको बात करनी किसको नहीं करनी। नाइजीरिया ने बैन किया, देखा उसने कितना गलत तरीके से रिस्पॉन्स दिया उसके बाद। उनके क्यों किया वो प्रेसिडेंट का ट्वीट डिलीट कर दिया। अरे भाई कुछ भी चल रहा है क्या, वो फ्रीडम एक्सप्रेशन नहीं दिख रहा क्या? और मैं सच बोलता हूँ, जो यहाँ से आईटी मिनिस्टर ने जो लेटर लिखा ना, हेड्स ऑफ, क्या लेटर लिखा है भाई, मान गए, सच्ची में बोलता हूँ। एक एक सवाल का जवाब दे दे अगर Twitter, मैं मैं सर झुका के खड़ा हो जाऊंगा उसके आगे। आप पढ़ लेना वो सवाल जरा, क्या पूछे हैं आईटी मिनिस्टर ने। वो तय कर रहा है आज कि कौन सही है कौन गलत है, ठीक है ना। तो ये हाल हो चुका है आज देश में, और पूरी दुनिया में, देश में नहीं, पूरी दुनिया का यही हाल है। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, चलिए मैं बोलता हूँ कोई नहीं, वो ठीक है, आपके अकाउंट इनएक्टिविटी थी, बस जो भी था। अभी क्यों हो रहा है यार, आपसे पहले भी हो सकती थी ना चीज़ें, आज ही क्यों हो रही है? पिछले दो साल में ऐसा नहीं लगता कि बहुत कुछ हो रहा है?
आज मैं देख रहा हूँ कि सी एन एन, रेडिट, अमेज़ॉन, इनके सबके जो सर्वर्स हैं वो डाउन हो गए एकदम। ठीक है, बहुत कुछ हो रही हैं चीज़ें। कारण क्या है आप बेहतर जानते होंगे मुझसे, मैं तो हमेशा बोलता हूँ, पर सब कुछ इन्हीं दो साल में कुछ ज़्यादा नहीं हो रही चीज़ें। अब एक वायरस से चीज़ें चालू हुई थी और ये कहाँ जाके ख़त्म होगी पता नहीं, पर मैं तो चाहता हूँ जल्दी ख़त्म हो जाए बहुत कुछ चीज़ें। आगे आप देखें trump क्या बोलते हैं आगे, for some reason Twitter and Facebook took them off. अब क्या रीज़न हुए थे वो तो, आ, तो Twitter वाले और Facebook वाले ही बता पाएंगे बेहतर, मैं तो कुछ नहीं बता पाऊंगा। उन्हें कौन सा आर्टिकल मिला था या किन लोगों ने उन्हें जाके बोला कि ये ट्वीट्स डिलीट कर दीजिए, किन की किन लोगों की आज वो पैरवी कर रहे हैं वही वो लोग बेहतर जान पाएंगे, ठीक है ना। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो आज बता रहे हैं कि ये आदमी ठीक बोल रहा है, ये आदमी गलत बोल रहा है। मैं आज छत्तीस एग्जाम्पल रख दूंगा भाई, बोल दो मेरा टॉपिक आज ये नहीं है, मैं अभी अगले दिन बात करूंगा ज़रा उसके बारे में। मैं आज छत्तीस पोस्ट रखूंगा ज़रा, इतनी वाहियात बातें लिखी है ना, उस पर कोई एक्शन नहीं। और मैं क्या लिखूं, मैं बोल रहा हूं आपको, वाई टी मिनिस्टर का जाके एक बार लेटर पढ़िए, आपको पता चलेगा इन लोगों का दोगलापन। आगे चलते हैं। नाइनटीन्थ में ये थ्रेड है, आ, मेरे ही लिखा हुआ थ्रेड है। मैं यहाँ कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बट हाँ जो लिखा है मैं वो पढ़ देता हूँ। N I H is led by Doctor Fauci, adviser to Joe Biden, the President of the United States, the current President of the United States. C D C recently said Pfizer vaccine for children starts from May 14 and once people have both shots, they can live life without mask or social distancing. Okay, मेरे को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, हाँ बच्चों को वैक्सीन लगवाइए, करिए। Dr Fauci का मैंने बस यहाँ पे जिक्र किया है, आ, मैं इनके बारे में बाद में थोड़ा सा बात करता हूँ। अभी नाइनटीन्थ मई को आ, मैंने ये ट्वीट किया था, उसके बाद ना कुछ हुआ, मेरी किस्मत समझ लीजिए या क्या हो लीजिए, कुछ हुआ उसके बाद। आ, अगर आपको चाहिए होगा तो मैं आपको भेज भी दूंगा। फाइल है कम से कम I guess seven hundred M Bs के अराउंड का फाइल है, कुछ नहीं है, जस्ट पेपर्स हैं उसमें। तो इधर है ये जॉश, जॉश ने, जॉश एक सेनेटर हैं, जॉश सेनेटर हैं यूएस में, आ, पता नहीं आ, कौन से स्टेट के हैं, सॉरी मैं भूल गया कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं जॉश, बट इनका ट्वीट पढ़िए। Anthony Fauci's recently released emails and investigative reporting about COVID nineteen origins are shocking. तो वो जो सेवन हंड्रेड एम बीज का जो फाइल है वो इनकी ईमेल्स का फाइल है।
ठीक है ना। मैंने ट्वीट किया था नाइनटीन्थ ऑफ मई को और गॉड फॉरबिड मेरे को नहीं पता वो कैसे लीक हुई, ट्वीट करने के बाद लीक हुई। और ये थ्रेड में बहुत कुछ लिखा हुआ है बट मैं सब कुछ यहाँ नहीं खोल सकता। मैं आपको इशारा ज़रूर दूंगा, मैं आपको प्रॉमिस भी किया था पहले भी कि मैं उस हद तक लेके जाऊंगा कि मैं आपको बता सकूं कि चीज़ हो क्या रही है और कौन-कौन कंट्रोल कर रहा है इस चीज़ को, ठीक है ना। तो इन्होंने भी कुछ पढ़ा। The time has come for Fauci to resign and for a full congressional investigation into the origin of COVID-19 and into any and all efforts to prevent a full accounting. ठीक है, गलत नहीं कह रहे भाई। The public deserves to know if persons within the US government tried to stop a full investigation into COVID origins. तो क्या ये बात सच है? क्या इस भाई की बात में दम है? क्या Dr Fauci या जो भी कोई है, I don't know, but अगर ये बोल रहे हैं, मैं इनको कोट करके बोलता हूँ कि अगर इन्होंने बोला है, और जो मैंने ही पढ़ी है ईमेल्स, ठीक है ना, वो हर जगह है, अब आप जी जाके पढ़िए, उन ईमेल से तो ऐसा ही लग रहा है कि ये आदमी ओरिजिन कैसे हुआ है इस वायरस का इन्वेस्टिगेशन नहीं होने देना चाहता। क्या कारण है वो ये आदमी से बेहतर शायद कोई और ना बता पाए। इन्होंने 4 जून 2021 को ये ट्वीट किया, जो कि शायद आज से 3-4 दिन पुराना ट्वीट है। हाँ, नेक्स्ट पेज पे आइए। एक और, अब मैं आपको थोड़े से ओवर प्रूफ्स दिखाता हूँ और भी रिसर्च आर्टिकल्स के। आ, या आप ग्राफ देख रहे हैं, 3 कलर्स दिखेंगे इसमें, ग्रीन, ब्लू, ब्लैक। ब्लैक से डिनोट किया जाता है कंट्रोल, ब्लू से डिनोट किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ जब हाइड्रोक्सी क्लोर hydroxychloroquine दी गई है, एंड ग्रीन वन से डिनोट किया जा रहा है जब hydroxychloroquine एंड azythromycin का combination दिया गया है। ये मैं नहीं कह रहा, रिजल्ट कह रहा है, किसी दूसरे रिसर्च पेपर का, उसका नहीं है ये, ठीक है ना। क्या बोल रहा है कि फिफ्थ डे में जब पेशेंट को hydroxychloroquine एंड azythromycin के combination दिए गए, वो फिफ्थ डे में ही ठीक हो गया, ठीक है ना। आप एरो देख रहे हैं, एकदम डाउन आ गया। अर्ली स्टेजेस की मैं बात कर रहा हूँ, मैं अभी भी आपको बोल रहा हूँ, अर्ली स्टेजेस में hydroxychloroquine वर्क करती है। Donald trump ने भी यही बोला कि अर्ली स्टेजेस में hydroxychloroquine वर्क करती है। मैं आपको यहाँ बहुत सारे पेपर्स दिखा सकता हूँ जहाँ पे मेंशन है कि hydroxychloroquine वर्क करती है। अब एक पेपर है पब्लिश हुआ हुआ है, मैंने बोल दिया आज, तो मैं गलत हूँ क्या इसमें? ठीक है। और अभी मैं आपको चीज़ें दिखाऊंगा जब आपको पता चलेगा कि एक्चुअली हो क्या रहा है।
एंड देन एक और पेपर है एज इटली स्ट्रगल्स, ये मेरा मेरा ही uh, uh, फिर से मतलब ये मेरा ही हैंडल है Twitter का। As Italy struggles and as real Donald Trump mentions chloroquine and hydroxychloroquine as treatments for SARS coronavirus, I think of an Italian who proposed the first that 17 years ago. उनको इसका अप्रिसिएशन जाना चाहिए, ठीक है ना। उन्होंने यहाँ पे बताया था hypothesis the case of SARS, जहाँ पे उन्होंने बताया था hydroxychloroquine सार्स के ऊपर वर्क करती है सत्रह साल पहले, ठीक है। एक और पेपर है, दूसरा पेपर है, वो नहीं है, मैं फिर से बात कर रहा हूँ, क्लियर, ठीक है। अब एक और पेपर देखिए, Sobering paper just out on chloroquine. Actually ये जो मैं थ्रेड लिखे हैं, ये थ्रेड मैंने अप्रैल 2020 के बाद से लिखने चालू करे थे, ठीक है ना। हाँ, अप्रैल 2020 के बाद से लिखने चालू करे थे और मैं इनको लिखता रहता हूँ। जस्ट मेरा मेरे को मेरे को जब जब कुछ कुछ नोटिफिकेशंस मिलते थे तो मैं उनको ऐड कर रहा था बेवजह, बिना किसी मतलब के। मेरा कभी मतलब भी नहीं बनता था कि मैं यूट्यूब पे आके कुछ बोलूँगा, बट मैं ऐसे ही लिखता रहा और एक दिन मेरे हाथ ना बहुत बड़ी चीज़ लगी है, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। Sobering paper just out on chloroquine as a drug against COVID-19. Its antiviral nature has been known since the 1960s and it works really well against COVID-19 as well, but only in cell culture in vitro. Okay, ये इस पेपर में भी इन विट्रो स्टडीज़ की गई थी, ठीक है। जो पुराना पेपर था और जो आप राइट साइड में पेपर देख रहे हैं पेशेंट पे स्टडीज़ है, जहाँ पे 152 आउट पेशेंट्स पे रिसर्च किया, स्टडी की गई थी, ठीक है। आप इसमें अगर, ठीक है, इसके रिजल्ट को भी आप वीडियो पोस्ट करके अगर पढ़ना चाहे तो पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इतना लंबा मैं वीडियो करना नहीं चाहता, ठीक है। यहाँ पे भी आप देखेंगे लेफ्ट साइड में क्लोरोक्वीन के बाद देने के बाद, और अगर आप नीचे पढ़ेंगे तो आपको यही पता चलेगा कि hydroxychloroquine को जब अर्ली स्टेजेस में दिया जाता है फॉर कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स, बहुत अच्छे से वर्क करती है। एक और पेपर देखिए, A multinational retrospective analysis of 96,000 COVID patients published in Lancet. Lancet. मेरा पहला वीडियो जो इसी पे बेस्ड था, जो एक मिनट का पिछली बार वीडियो डाला था जब मैंने बोला था कि मैं एक बड़ा वीडियो बनाऊंगा। लैंसेट एक वर्ल्ड्स का मोस्ट रिप्यूटेड जर्नल है, ठीक है ना, और कुछ लैंसेट में पब्लिश होता है ना तो फिर तो आंख बंद करके विश्वास कर लेना चाहिए, ठीक है। ये मई 22 को एक पेपर पब्लिश हुआ लैंसेट में, आप राइट साइड में डेट देख सकते हैं, मई 22 2020, ठीक है।
trump के बोलने के दो महीने बाद। क्या लिखा है? 96,000 COVID patient published in Lancet says the drugs hydroxychloroquine or chloroquine when used alone or with azythromycin are harmful and led to a significantly higher risk of death. ठीक है, मतलब कि जिस hydroxychloroquine और क्लोरोक्वीन को मैं अभी तक ये बोलता आ रहा था कि वो अच्छे से काम कर रही है, इस पेपर ने वो सारे पे पानी फेर दिया। क्यों भाई? लैंसेट पे पब्लिश हुआ है। पर पता है क्या हुआ? I think on sixth of June में भी, या समवेयर सिक्स्थ और fifth of June, I don't know, मैं ऐसे ही मेरे को ऐसा होने लगा कि जब जिस दिन ये ब्लू टिक वगैरह हटे थे तो मेरे को ऐसे हुआ मैं भैया Twitter ban वैन ना हो जाए, तो जो अपने ट्वीट्स किए हुए हैं उनको मैं सेव कर लेता हूँ अलग से। तो मैंने स्क्रीनशॉट लेना चालू कर दिया अपने ट्वीट्स का। तो ये ये मेरे सामने आता है, आप ये ब्लू कलर का देख रहे हैं, ये इसी का डायरेक्ट लिंक है, ये लैंसेट का पेपर खुल जाएगा इससे। ये भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, पुरानी वीडियो में भी शेयर्ड है ऑलरेडी, अगर आपको देखना है वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। इसमें मैंने ऐसे ही चलते फिरते क्लिक कर दिया, मैं एक बार देख लेता हूँ और क्या लिखा आया, this paper has been retracted by the Lancet. वापस ले लिया उन्होंने पेपर। क्यों? क्योंकि वो पेशेंट्स की दिखा ही नहीं पाए। जब उनसे पूछा गया कि 96,000 कोविड पेशेंट्स कहाँ हैं और ये डाटा कहाँ है, कोई डाटा नहीं था। पेपर लैंसेट में पब्लिश हुआ, डाटा कहीं नहीं है। ठीक है ना, समझ रहे हैं? मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, मैं अगर हुआ तो मैं न्यूज़ आर्टिकल भी चला दूंगा। जब उनसे डाटा मांगा गया उनके पास डाटा अवेलेबल नहीं था। ठीक है, और इसको मद्देनज़र रखते हुए काफ़ी सारे कंट्रीज़ ने hydroxychloroquine और ये सब चीज़ों को बंद कर दिया और trump को गलत साबित कर दिया। झूठ बोल रहा था trump, ऐसा लोगों ने सोच लिया। झूठ कौन बोल रहा था आप बेहतर जानते हैं। नेक्स्ट स्लाइड, आइए मिलते हैं डॉक्टर एंथनी fauci से। मैं on the basis of emails जो भी लीक हुए हैं उन्हीं के ऊपर बात कर रहा हूँ, मैं कुछ और नहीं बोलना चा, चाहता। ठीक है, ये प्लेटफॉर्म भी ऐसा नहीं है कि कुछ और बोल सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। मेरे पुराने वीडियोस में आपको एक छोटी सी चीज़ और बताता हूँ। जब मैं पिछली वीडियोस में मैंने वुहान वायरस Chinese virus लिख के डाल दिया, वो वीडियो छोटा सा वीडियो था यार, कितना मिनट का था, थर्टी मिनट समथिंग था।
वो it took like around thirty eight hours और something maybe to get reviewed and then published. मैं परेशान हो गया, मैं यार हो क्या रहा है, थर्टी एट आवर्स ले गया वो रिव्यू होने के होने के चक्कर में। और उसके बाद तो फिर अब मैंने एक बार शेयर भी किया था ना, तो हैशटैग दिख रहा Chinese virus, आप कमेंट भी नहीं कर सकते Chinese virus बोल के। तो ये यूट्यूब, वो Twitter, वो Facebook जो चाइना में बैन है, वो, वो लोग भाई समझ से बाहर हैं चीज़ें। और ये Twitter जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करता है, चाइनीज़ के लोगों का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात कर भाई, ठीक है, यहाँ ज्ञान मत दो, ठीक है। आपसे जो सवाल पूछे गए ना, आप पहले उनका जवाब दीजिए, ठीक है। ओके, छोड़ देते हैं। बाईस अक्टूबर दो हज़ार पाँच पे आते हैं। इन्हीं को इन, इन्हीं के उस ईमेल में ये पेपर है जहाँ पे इन्होंने कोट किया इस पेपर को और बोला chloroquine is a potent inhibitor of SARS corona virus infection and it can prevent the spread also, and in result also same thing is mentioned. You can read it, pause कर लेना वीडियो को, रीड कर लेना। इन्हें पता था अकॉर्डिंग टू ईमेल आईडीज, वो सॉरी ईमेल आईडीज बोल रहा हूँ, जो ईमेल निकले हैं बाहर। He is the as I mentioned, he is the advisor to Joe Biden and N I H, National Institute of Health, is led by Dr Fauci. And uh, M B B S के students internal medicine and I think एक और बुक है, मैं नाम भूल गया, uh, इन्हीं की लिखी हुई बुक पढ़ते हैं, डॉक्टर एंथनी fauci. अगर कोई मेडिकल स्टूडेंट देख रहा है तो आप एक बार इंटरनल मेडिसिन का बुक उठाइए, शायद आपको पता चल जाएगा, लाइब्रेरी में जाइए, Dr Fauci की बहुत बुक्स मिल जाएंगी। ये बहुत बड़े आदमी, बहुत ज़्यादा। मास्क पहनो, मास्क मत पहनो, फिर मास्क पहनो, इन्हीं की कहानी थी, ठीक है ना, जो ये पागल हो गए थे। तो बस इतना ही कहना था मेरे को, ज़्यादा और नहीं कह सकता, बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। बट अब समझिए हो क्या रहा है, कौन लोग आपको बेवकूफ़ बनाना चाह रहे हैं। वो गवर्नमेंट जिसने जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंजीनियर्ड वायरस बनाया, या वो लोग जो इसमें कुछ हेल्प कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं वो, और क्यों कर रहे हैं पता नहीं, कुछ कारण तो होगा, ठीक है। क्यों इन्वेस्टिगेशन में खामखा चीज़ों को दबाया जा रहा था। अब जब ईमेल लीक हुए हैं तो घबराहट हो गई है थोड़ी सी, ना। उस घबराहट को बचाने के चक्कर में शायद चीज़ें बिगड़ जाए और बहुत सारी चीज़ें सामने भी आ रही हैं। अगर ये पेपर मेरे आगे नहीं आता, मैं उस रात को क्लिक नहीं करता, तो मुझे कुछ समझ में ही नहीं आता। और ये 22 मई को, 22 मई को ये पेपर पब्लिश हुआ था। मैंने ये ट्वीट 30 मई को समथिंग अराउंड ऐसे ही किया था। और अभी मैं इसको जब स्क्रीनशॉट लेने बैठा तो जल्द मैंने बेवजह क्लिक करा था। मेरे फ्रेंड्स साथ में हैं, दो फ्रेंड्स और हैं, पूरा कंप्लीट हम लोग साथ में ही काम कर रहे हैं। और मैंने उनसे जब रात में शेयर किया, आई थिंक काफ़ी रात हो गई थी, और उसके बाद मैं पूरी रात बैठा रहा, काफ़ी रिसर्च पेपर्स निकाले और क्लोरोक्विन के बारे में पढ़ना शुरू किया। और फिर मैंने ये सोचा कि trump को क्यों झूठ बोला था, फिर उसको क्यों बोला कि ये गलत बोल रहे हैं, जबकि गलत ये लोग बोल रहे थे। उसको किस बेसिस पे झूठा साबित किया गया? एक प्रेसिडेंट को, उस टाइम प्रेसिडेंट थे वो मार्च में, नवंबर में टाइम इलेक्शन हुए थे ना, आई गेस, हाँ रिजल्ट वगैरह तो नवंबर के टाइम ही चल रहा था, शायद नवंबर ही था, आई डोंट नो। प्रेसिडेंट को ही आप झूठा साबित कर रहे थे। चलिए जो भी कारण रहा हो, आई डोंट नो, बट क्या हो रहा है आप समझ रहे हैं। मैं इलेक्शंस की बात नहीं करना चाहता, जो भी हुआ उनके कंट्रीज़ में, पर कुछ गड़बड़ ज़रूर है। कौन लोग हैं जो ये बात बोलने से आपको पीछे करते हैं कि this is not a Chinese virus, it's a natural creation and this is not a genetically modified virus. ठीक है, मैं आपको ना सौ प्रूफ दिखा दूँ, व्हाट्सएप पे तो शेयर कर ला। देखो मैं, देखिए मेरे मेरे को अभी थोड़ा ना मतलब सपोर्ट मिल रहा है थोड़ा थोड़ा, बहुत से लोग जुड़ चुके हैं आज, बट पता नहीं किस हद तक का सपोर्ट है वो। और इन लोगों की पावर तो मैं जानता भी नहीं एक्चुअली, मतलब ये तो पता है ये लोग बहुत पावरफुल होते हैं लोग, ठीक है ना, इसलिए मैं ज़्यादा बोलना भी नहीं चाहता, पर जितना मैं बोल रहा हूँ सबका सब फैक्ट्स है, सबका सब प्रूफ बेस्ड है। ओके, 2017 का एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें इन्होंने बोला कि there will be out an infectious outbreak. पता नहीं इनको कैसे पता है चीज़ें, हमें भी बता देते, हम भी पहले से तैयार हो जाते भाई। आज अगर आप 2017 में ये सब बातें जानते थे, थोड़ा पहले बता दिया होता, फिर देश में महामारी आने वाली है।
और मैंने फाइज़र वाली वीडियो में भी कहा था, कुछ फ़ोटोज़ देखे गए हैं इनके। वुहान में रिसर्च लैब है फाइज़र की, और फंड्स कहाँ से कैसे गए हैं I don't know. ठीक है, ठीक है, समझदार आप हैं, आप भी चीज़ों को आप जान रहे होंगे, समझ रहे होंगे। खेल तो हुआ है, आपसे झूठ बोला गया और उसके बाद बातें दबा दी। मीडिया ने आज तक इस चीज़ को कभी ऊपर नहीं उठाया कि hydroxychloroquine के ऊपर झूठ बोला गया था। कोई स्टडी नहीं हुई, डाटा ही नहीं है उनके पास। वो डा-, बि-, बिना डाटा के और बिना किसी उस एविडेंशियल प्रूफ के लैंसेट में पब्लिश हो गई वो। चलिए हो भी गई, पर कम से कम जब वो झूठा साबित हुआ है, एक प्रेसिडेंट को या फिर आम पब्लिक के तो hydroxychloroquine के बारे में तो बोलना चाहिए था ना, नहीं ठीक है दवाई ठीक है, आप काम करिए अर्ली स्टेजेस पे। मीडिया चुप, जो बाकी के लोग थे वो चुप करवा दिए गए। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, IIT दिल्ली के और दिल्ली यूनिवर्सिटी के कुछ साइंटिस्ट थे जो साथ में लोग काम कर रहे थे, आ, जो कि लोग ये समझना चाह रहे थे कि वायरस का एक्चुअल ओरिजिन क्या है। जो इस ईमेल में Dr Fauci ने जो लिखा है, इन लोगों ने उनके काम को रुकवा दिया गया, उन्हें आगे फर्दर कुछ नहीं करने दिया। वो इसको जेनेटिकली इंजीनियर्ड है ये प्रूफ कर रहे थे, ठीक है, और वो बीच में ही काम रुकवा दिया गया। इसलिए मैं बोलता हूँ, देखिए जब इतने बड़े आदमी हैं तो इन पे तो बहुत ही काम चीज़ें होंगी, है ना, इन पे भी होंगी, और जो डिप्लोमेटिक प्रेशर आता है वो अलग आता है कंट्री के ऊपर। तो कंट्री तो चलानी है ना, तो उस लेवल पे भी देखना चाहिए। तो वो काम बाद में फर्दर सारा का सारा रुकवा दिया गया। वो पेपर पब्लिश हुआ था, वो पेपर विड्रॉ करना पड़ गया उन लोगों को, इन लोगों की वजह से, जो ये नहीं चाहते कि ओरिजिन हुआ कहाँ से ये पता चले। पर आप, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने माइंड में बिल्कुल शक मत रखिएगा कि इसका ओरिजिन हुआ कहाँ से है। हुआ उसी देश से है जो पूरब की तरफ पड़ता है, और किस कारण से ये चीज़ें सच छुपाई जा रही हैं या ओरिजिन कहाँ से हुआ है छुपाई जा रही हैं, I don't know, मुझे नहीं पता, और अगर पता भी चलेगा शायद मैं बता भी ना पाऊँ। लेकिन गड़बड़ है, बहुत गड़बड़ है। झूठ पे झूठ बोला जा रहा है आपसे इन सोशल मीडिया अकाउंट्स की वजह ऊपर से, इनके कंधों पे रख के गोलियां चलाई जा रही हैं, और ये भी मस्ती से चला रहे हैं, धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़। सिर्फ झूठ पे झूठ बोला जा रहा है आप लोगों से, झूठ पे झूठ इन सोशल मीडिया अकाउंट्स के हेल्प से।
तो कुछ तो होना चाहिए इन लोगों के ऊपर भी। तो बोलता हूँ जब एक झूठ पता चला कि यार ठीक है वो चीज़ गलत थी, तो कम से कम बाद में बोलना तो चाहिए। कोई बात ही नहीं कर रहा मीडिया में भी, कहीं भी, कोई भी मीडिया, मैं मैं मीडिया ये इंडिया की मीडिया नहीं बात कर रहा, मैं वर्ल्ड वाइड बात करता हूँ। फिर कहीं कोई पोस्ट ही नहीं है। ठीक है ये पोस्ट मिल जाएगा कि हाँ लैंसेट ने रिट्रैक्ट कर लिया, उन पे डाटा नहीं था, उसके बाद क्या, बाद में HCQ की परमिशन फिर से क्यों नहीं दी गई? क्योंकि एक प्रेसिडेंट को गलत साबित रखना था इसलिए मरने दिए लोगों को। ठीक है कोई बात नहीं, जो भी हो रहा है, बट मैं आपको एक बात बताता हूँ छोटी सी, मैं फिर से बोलता हूँ, कोवैक्सीन और स्पुतनिक, इन दोनों वैक्सीन पे भरोसा रखिए, आंख बंद करके भरोसा रखिए। कोविशील्ड पे भी बहुत आंख बंद करके भरोसा रखिए। और मैंने आपको सबसे शुरू वाली वीडियो में भी बोला था और आज भी मैं बोलता हूँ, भारत सरकार या बाकी दुनिया की सरकारों को मुझे नहीं पता, बट मुझे अपनी सरकार का ज़रूर पता है, भारत सरकार आपको मरने नहीं देगी। वो कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन इधर से उधर नहीं होने देगी जो लोग करवाना चाह रहे हैं। यहाँ पे भी जो ये मीडिया हाउसेस हैं पड़ गए थे हम फाइज़र के पीछे। मैं बोल रहा हूँ आज भी अगर बहाना मिल गया बस हमें कि हमारे पास कैपेसिटी नहीं जी उसे माइनस सत्तर माइनस अस्सी पे रखने की, और मैं वैक्सीन के बारे में भ्रम फैलाने यहाँ बैठा नहीं हूँ, नहीं तो लोग बाग कुछ का कुछ बना देते हैं। तो किस दिन खोल के बैठूंगा फाइज़र के बारे में तो चीज़ें, इन्हें अपना बिजनेस बढ़ाने यहाँ आना है। और ये बैठ गए थे सारा मीडिया हाउसेस, फाइज़र लाओ फाइज़र लाओ फाइज़र लाओ। एक आदमी तो हमारा मुख्यमंत्री तो बात भी कर लिया था उनसे, आ जाओ जी, उन्होंने मना कर दिया सेंटर से बात करेंगे आपसे नहीं। बड़े आदमी हैं कोई बात नहीं जो, लेकिन आ, जो भी है आप अपनी स्वदेशी वैक्सीन पे भरोसा रखिए, कुछ नहीं होने देंगे आपको, कुछ भी नहीं होने देंगे आपको। ध्यान रखिए बस आप अपना। जय हिंद, नमस्कार।